अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Study Fun. तो आज हम subject hydraulic and hydraulic machine का इम्पोर्टेंट लेक्चर जिसका नाम है hydraulic crane, उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसकी डेफिनेशन के बारे में। जी, तो डेफिनेशन हमें क्या कहती है? डेफिनेशन कहती है कि the hydraulic crane is used to lift, carry and transfer heavy loads up to 25 tons। मतलब कह रही है कि जो हैवी लोड्स होते हैं उनको या तो उठाने के लिए या उनको एक जगह पे रखने के लिए या जितने भी हैवी लोड्स हैं अप टू 25 टन्स उनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करने के लिए ये इस्तेमाल की जाती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसकी construction, इसकी बनावट क्या क्या है, इसके पार्ट्स वगैरह हैं। तो सबसे पहले ये क्या कह रहा है, hydraulic crane in its simplest form consist of mast. Hydraulic crane अपनी सादा शक्ल में मुश्तमिल होती है मेस्ट। मेस्ट हमारे पास ये हमारे पास इम्प्रेशन वाला ये जो बड़ा सा मैंने पार्ट बनाया हुआ सपोर्टिंग पार्ट, इसे हमने मेस्ट का नाम दिया हुआ है। इसके अलावा हमारे पास जिब टाई, तो ये जिब और जो हमारे पास ये टाई हो गया और ये हमारे पास जिब हो गया, ये दोनों हमारे पास कनेक्टिंग लिंक्स हैं जिनकी वजह से जो हमारे पास होगा जो लोड होगा वो लिफ्ट होगा या फिर लोअर्ड होगा। Having guide pulleys, guide pulleys हमारे पास एक ये पुली और एक ये पुली, इन दोनों पुलिस को हमने गाइड पुलिस का नाम दिया हुआ है। And at the bottom of the mast क्या है हमारे पास जिगर, हमारे पास जो ये वाली असम्बली है नीचे बॉटम ऑफ द मेस्ट, ये सारी असम्बली को हमने किसका नाम दे दिया, जिगर का नाम दे दिया। नेक्स्ट हम चलते हैं तो हमारे पास आता है jigger consist of fixed cylinder having a pulley block and sliding ram. तो ये हमारे पास रेड कलर का जो आपके पास नज़र आ रहा है ये सिलेंडर है बेसिकली। उसके बाद उसके अंदर फिक्स सिलेंडर के अंदर क्या है, हमारे पास पर्पल कलर की एक स्लाइडिंग रैम है जो कि क्या कर सकती है, लेफ़्ट और राइट मूव कर सकती है। उसके बाद हमारे पास ये मूवेबल पुली है, हमारे पास मूवेबल पुली ब्लॉक जो कि क्या कर सकता है, मूवेबल है, यानी ये भी हमारे पास क्या कर सकता है, लेफ्ट वर्ड और राइट वर्ड मूव कर सकता है। अच्छा, नेक्स्ट चलते हैं तो नेक्स्ट में हमारे पास क्या है, one end of the sliding ram connected with high pressure water. उसके बाद other end is connected is connected to the movable pulley block. तो हमारे पास जो स्लाइडिंग रैम है उसका एक एंड तो है मूवेबल पुली के साथ कनेक्ट, दूसरा क्या है हमारे पास पाइपलाइन है जो कि हाई प्रेशर पाइपलाइन, पाइपलाइन में से हाई प्रेशर water आता है और फिर ये जो इसके अंदर हमारे पास जाता है ये फिक्स सिलेंडर के अंदर, और फिर वो स्लाइडिंग रैम को पुश करता है या उसको एक प्रोपेल करता है, फोर्स लगाता है हाई प्रेशर वाली, जिससे क्या होता है वो स्लाइडिंग रैम हमारे पास लेफ्ट वर्ड जो है वो मूव करने की मूव करती है। अब नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्या होता है, अ चेन और रोप विच इज़ फिक्स्ड. रोप और एक हमारे पास चेन कह लें या रोप होती है जो कि फिक्स होती है। ये हमारे पास देखिए तो मैंने फिक्स बनाई हुई है, मूवेबल पुली के साथ वो फिक्स है। And is passing round the pulleys of the two pulley blocks. तो हमारे पास क्या है, ये फिक्स जो हमारे पास पुली, ये फिक्स हमारे पास रोप जो है ये पास होके एक पुली इधर से गुजरेगी और फिर दूसरी पुली से गुजरेगी और फिर हमारे पास क्या होगा, ये मैश से गुजरते हुए गाइड पुलिस में जाएगी और गाइड पुलिस से होके जो हुक है जहाँ हमारे पास लोड ने क्या होना है, लिफ्ट होना है, वहाँ कनेक्ट हो जाएगी। अब हम चलते हैं इसकी वर्किंग के बारे में कि वर्किंग क्या है इसकी।
तो वर्किंग में हमारे पास क्या है सबसे पहले? सबसे पहले हमारे पास है the load is to be lifted is attach to the free end of the rope. तो ये हमारे पास लोड है, हैवी लोड जिसको हमने लिफ्ट करना है, उसको हमने फ्री एंड रोप के साथ हमने क्या कर दिया है, कनेक्ट कर दिया। The water under high pressure is admitted into the fix cylinder of jigger. तो ये हमारे पास टोटल जो असेंबली है ये हमने किसका नाम दे दिया इसको, जिगर का नाम। और water जो है हाई प्रेशर से इंटर हो रहा है इधर, एंड then वो जैसी फिक्स सिलेंडर के अंदर जाएगा तो वो स्लाइडिंग रैम को क्या करेगा, लेफ्ट वर्ड या इधर इस डायरेक्शन में लेफ्ट वर्ड या उल्टे हाथ की जानिब मूव क्या करेगा, उसको हरकत देगा। अब हमारे पास क्या होगा, the water forces the sliding ram to move leftwards, this movement helps the movable pulley to move leftwards. अब होगा क्या, जब स्लाइडिंग रैम हमारे पास लेफ्टवर्ड मूव करेगा या उल्टे हाथ की तरफ मूव करेगा तो जाहिर सी बात है इस स्लाइडिंग रैम के साथ कनेक्ट हमारे पास क्या है, मूवेबल पुली। जब स्लाइडिंग रैम ही मूव कर रही है तो पुली भी हमारे पास लेफ्टवर्ड ही मूव करेगी, जिससे हमारे पास क्या होगा, इन दो पुलिस के दरमियान जो है डिस्टेंस क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा। अब वो कितना हो जाएगा, वो फॉर एग्जांपल हम सपोज़ कर लेते हैं एक हमारे पास पुली जो कि फिक्स है वो तो यही रही, अब ये जो मूवेबल पुली है ये कुछ फासला यानी कि इसका डिस्टेंस बढ़ गया, अब ये इधर आ गई। अब मूवेबल पुली इन दोनों के दरमियान जो है डिस्टेंस क्या हो गया, बढ़ गया है, जिससे हमारे पास क्या होगा, जो हमारे पास ये रोप है जो टोटल कनेक्ट होकर इधर हुक की तरफ जा रही है, ये क्या होगी, खींचे खींची जाएगी या इसके अंदर टेंशन पैदा हो जाएगी, जिससे हमारे पास क्या होगा, जो लोड है वो ऑटोमेटिकली रेज हो जाएगा या लिफ्ट हो जाएगा। अब हमारे पास क्या होगा, इसी तरह अगर हमने वेट को जो है लो करना है, लोअर पोजीशन पे इसको इसको वापस रखना है अपनी पोजीशन पे, तो क्या करेंगे, सिंपली जो हाई प्रेशर water आया था जिसने दो पुलिस के दरमियान फासला बढ़ाया, अब हम क्या करेंगे, उस हाई प्रेशर पानी को निकाल लेंगे। तो हमारे पास जो पुली पहले इधर आ गई थी, थोड़ा सा डिस्टेंस बढ़ गया था, वो वापस अपनी हालत में आ जाएगी, वापस अपनी जगह पे आ जाएगी, जिससे हमारे पास क्या होगा, ये जो हमारे पास रोप है ये ऑटोमेटिकली रिलैक्स हो जाएगी और हमारे पास जो है जो लोड है वो क्या होगा, लोअर हो जाएगा। तो इस तरह हम उठा सकते हैं और वेट उसको लोड को अपनी जगह पे वापस रख सकते हैं। अब हमारे पास बात आती है मेस्ट की। जो मेस्ट हमारे पास है वो किसी भी हॉरिजेंटल एंगल पे जो है वो क्या कर सकता है, रोटेट कर सकता है, जिससे हमारे पास क्या होगा, यानी कि वो इधर भी मूव कर सकता है और इस डायरेक्शन में भी मूव कर सकता है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, जो हमारा लोड जो हमने लिफ्ट कर लिया उसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब बात आती है applications की। तो applications में सबसे पहले हमारे पास बात आती है on ports for loading and unloading cargo and shipping containers. तो बहुत बड़ा हम देखते हैं कि <clears throat> पोर्ट्स वगैरह में सामान वगैरह आता है, उनकी लोडिंग और अनलोडिंग के लिए हमारे पास जो है ये हमारे पास जो है hydraulic crane जो है वो इस्तेमाल होती है। उसके बाद इंडस्ट्री में ज़ाहिर सी बात है, आप ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की अगर बात करें तो बड़े बड़े हैवी ऑब्जेक्ट्स होते हैं, तो हॉइस्ट टाइप ऑफ crane लगी होती है जिसे हॉइस्ट crane बोलते हैं, H O I S T. वो क्या करती है, रूफ के साथ कनेक्ट होती है एंड then फिर वो स्लाइडिंग मोशन से क्या करती है, हम हमारे जो हैवी ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको डिज़ायर्ड लोकेशन तक ट्रांसफ़र कर देती है। और साथ एक्सकवेटर्स, एक्सकवेटर्स में भी ये इस्तेमाल होती है। एक्सकवेटर्स से मुराद क्या है, खुदाई करने का काम जितना भी होता है वहाँ भी हम hydraulic crane को यूटिलाइज़ करते हैं। तो आज का टॉपिक हमारा यही ख़त्म होता है। एंड मैं आपको ये बोलूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और तब तक के लिए खुदा हाफिज़। इंशाअल्लाह फिर नेक्स्ट टॉपिक के साथ आपके साथ मिलते हैं।